Dear students, welcome to Master Learner. आज मेरा यहाँ आने का पर्पस ये है कि जो एग्ज़ाम का शेड्यूल है वो आ चुका है, एग्ज़ाम के डेट फाइनल हो चुके हैं। तो जो बच्चे अभी तैयारी स्टार्ट करने का सोच रहे थे एग्ज़ाम के डेट आने के बाद, उनके लिए भी कुछ की पॉइंट डिस्कस करेंगे, और जो ऑलरेडी कंटिन्यूएशन में हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी क्या करना है, जो भी टाइम बचा है हमारे पास, जो भी टाइम बचा है उस टाइम में कैसे बेस्ट यूटिलाइजेशन कर सकते हैं और हम लोग एग्ज़ाम निकाल सकते हैं, उस पर थोड़ा सा फोकस करेंगे, राइट। सो जो schedule of exam आया है उसके हिसाब से जो एग्ज़ाम होने वाला है स्टेज वन का, वो होगा नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ को, ब्रांच हिसाब से है। तो अगर इस एग्ज़ाम को देखते हैं और ये इसी दिन एग्ज़ाम होता है तो लगभग हमारे पास फोर एंड हाफ मंथ्स है, साढ़े चार महीना अभी हमारे पास है। और इस साढ़े चार महीने में अगर हम ढंग से मेहनत कर लेते हैं और बढ़िया से अगर स्ट्रेटेजी बना के पढ़ लेते हैं तो आराम से स्टेज वन एग्ज़ाम निकाला जा सकता है। क्लियर है? तो भी हम लोग चलते हैं कि जो हमारे पास टाइम बचा हुआ है इस टाइम का बेस्ट यूटिलाइजेशन कैसे कर सकते हैं। तो देखो, पहला पॉइंट हो गया कि हमको सब्जेक्ट वाइज वेटेज आइडेंटिफाई करना है सब्जेक्ट्स के हिसाब से, और उसी हिसाब से टाइम अलॉट करना है। इसके रिगार्डिंग एक काफ़ी डिटेल वीडियो हम लोगों ने पहले से ही Master Learners के यूट्यूब चैनल पर डाला हुआ है, वो आप रेफर कर सकते हो। अगर ब्रीफली मैं यहाँ डिस्कस करूँ तो सब्जेक्ट हो गए जैसे आरसीसी हो गया, सॉयल हो गया, बिल्डिंग मटेरियल हो गया, इससे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। बट ज़्यादा क्वेश्चंस होने से ये ज़रूरी नहीं कि आपको टाइम ज़्यादा देना है। कुछ सब्जेक्ट ऐसा होगा जहाँ क्वेश्चंस कम होगा फिर भी थोड़ा टाइम हमको देना पड़ेगा। जैसे स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है, राइट। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में अगर क्वेश्चन आता है नहीं आता है फिर भी हमको स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल को थोड़ा समझना जरूरी है, क्योंकि उस चीज़ से बाकी सारा चीज़ें रिलेटेड है। तो अगर हम preparation स्टार्ट कर रहे हैं या स्टार्ट कर चुके हैं एक डेढ़ महीने पहले, तो उन दोनों केस में सब्जेक्ट का सीक्वेंस ठीक से रखना बहुत ज़रूरी है कि किसके बाद क्या पढ़ना है, सो that जो सब्जेक्ट हमने पढ़ा उसका एडवांटेज ले सकते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट में। जैसे अगर डायरेक्टली आप पढ़ लेते हो आरसीसी विदाउट नोइंग कि स्ट्रेसेस क्या होता है, ठीक है, या हम लोग डायरेक्ट पढ़ लेते हैं स्टील विदाउट नोइंग कि शियर सेंटर क्या होता है, बेंडिंग स्ट्रेस क्या होता है। तो जो सब्जेक्ट वाइज वेटेज है उसमें हम लोग को देखना है क्वेश्चंस कितने आए हैं, प्लस किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है, वो थोड़ा सा इस पर भी डिपेंड कर जाता है कि उस सब्जेक्ट का बाकी सब्जेक्ट के साथ क्या रिलेशन है। तो सॉम से अगर क्वेश्चंस कम भी आए या कम आए भी होंगे, या मान लो कभी नहीं भी आता, वैसे सॉम से क्वेश्चन आता है, तो उस केस में हम लोग सॉम को डिसरिगार्ड नहीं कर सकते, क्योंकि सॉम के बिना बाकी सब्जेक्ट पढ़ना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो एक प्रॉपर सीक्वेंस बनाना है सब्जेक्ट्स का, सो that एक सब्जेक्ट पढ़ने के बाद दूसरे में उसका एडवांटेज हम लोग ले सकें। वैसे CivilEngineering का देखेंगे हम तो सिलेबस बहुत ज़्यादा दिखता है, बट इंटरलिंक करके पढ़ोगे तो थोड़ा बेनिफिट होगा याद करने में भी और उसका जो क्वेश्चंस होगा उसको सॉल्व करने में भी।
नेक्स्ट हो गया give weightage to non technical, right. तो नॉन टेक जो हमारे पास है, जिसमें जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग हो गया, जनरल अवेयरनेस हो गया, इसको भी ड्यू इंपॉर्टेंस देना है। सबको जाके लास्ट में रही नहीं रख देना है, वरना फिर उस टाइम पे हमारे पास टाइम की पॉजिटिव हो जाएगा और हम स्ट्रेस में आ जाएंगे कि नॉन टेक पढ़ें या टेक पढ़ें। तो अभी से स्टार्ट कर दो थोड़ा थोड़ा नॉन टेक्निकल भी पढ़ना, क्योंकि वेटेज इसका भी अच्छा ही होता है स्टेज वन में। तो you need to give focus to non tech also. अब अगर हमने पढ़ाई किया तो हमको अपने आप को टेस्ट करना है कि हमारा जो पढ़ाई है, हमारा जो preparation है वो ठीक लेवल पे चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ठीक है। उसको देखने के लिए हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। पी वाई क्यू सॉल्व करना खास करके इस एग्जाम में बहुत ज़्यादा ज़रूरी इसलिए हो जाता है कि काफ़ी सारे क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं, लेकिन पी वाई क्यू आप लोग ऐसे ही सॉल्व नहीं करोगे, एक बार पढ़ोगे सब्जेक्ट, रिवाइज करोगे, उसके बाद सॉल्व करना है। और जस्ट अपने आप को गेज करने के लिए कि मुझे कितना आता है, अगर उसके लिए हमने सॉल्व कर दिया और वहाँ पता चला कि हमने बहुत ही गलती, बहुत ज़्यादा गलत कर दिया है, तो फिर कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा। तो पहले सब्जेक्ट को पढ़ना है, एडिक्वेट preparation होने के बाद पी वाई क्यू पे सॉल्व करना है। और इसमें मैं बोलूँगा कि हमारा जो एक बुक है, प्रीवियस ईयर बुकलेट जो है, उसको आप रेफ़र कर सकते हो। अगर आप लोग के पास है तो बड़ी अच्छी बात है, अगर नहीं है तो जस्ट रेफ़र इट। उसमें हर क्वेश्चन का काफ़ी ज़्यादा डिटेल सॉल्यूशन दिया हुआ है। तो उसमें क्या होता है कि एक क्वेश्चन करने से आपका आसपास के तीन चार क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएंगे। तो हमने पढ़ाई किया, थ्योरी रिवाइज किया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किया, उसके बाद हमको थोड़ा सा रियल टाइप का एनवायरनमेंट पे जो एग्जाम कंडीशन होता है उसमें टेस्ट करना होगा। तो इसके लिए आप लोग टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। हमारा Master Learners का भी टेस्ट सीरीज है, वहाँ पे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। जैसे पहले भी मैंने कहा था, अगर सब्जेक्ट वाइज के वेटेज के रिगार्डिंग डिटेल थोड़ा सा देखना होगा तो आप हमारा जो Master Learners का प्रीवियस वीडियो होगा उसको रेफर कर सकते हैं। तो जैसे मैंने आपसे डिस्कस किया कि ये सारा चीज़ें हम लोग को तैयारी के टाइम करना पड़ेगा। इस चीज़ का अगर कंप्लीट गाइडेंस चाहिए तो हमारा बैच अनाउंस्ड है ऑलरेडी, जो कि 20th May से स्टार्ट होने वाला है। इसमें लाइव क्लासेस होंगे, इंटरेक्टिव क्लासेस, आप सारा अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। Will be covering the complete syllabus of SSC JE, both technical and non technical, ठीक है। जो स्टडी मटेरियल है वो हम लोगों ने खुद से बनाया हुआ है, तो उसमें बहुत वैरायटी के क्वेश्चन होंगे, ट्रू फॉल्स क्वेश्चन होगा, न्यूमेरिकल क्वेश्चन होगा, ठीक। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के भी कुछ कॉन्सेप्ट उसमें डिस्कस किए गए होंगे। और टेस्ट सीरीज होगा, कंप्लीट टेस्ट सीरीज अपने आप को गेस करने के लिए, आपके लेवल को चेक करने के लिए। उसके बाद डाउट क्लियरिंग सेशन हो गया। सो, अगर आपको एक कंप्लीट गाइडेंस चाहिए तो आप लोग 20th May वाला बैच ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। और बाकी अपना पढ़ाई जारी रखें, टाइम वेस्टेज ना करें अभी। और सिंस एग्ज़ाम का डेट फाइनल हो चुका है और इसको देखते हुए जो फोर एंड हाफ मंथ्स लगभग हमारे पास बचा हुआ है उसको हंड्रेड परसेंट तरीके से बेस्ट यूटिलाइज करना है, so that you can clear the level one और स्टेज वन एग्ज़ाम। ओके, सो हमारे तरफ से इतना ही। Thank you very much, take care. आज के लिए इतना ही, फिर आगे मिलते हैं। Thank you.